प्यारवेट देखते हैं कोश्चन नमबर 6 एक्सरसाइज 7.2 बेहत इसी सही कोश्चन है इसमें कहाग है कि यती बिंदू 1,2,4,y,x,6,3,5 इसी करम में लेने पर एक समानतर चत्रबुच के शीर्ष हो तो x,y का मान ज्याद करो तो ये एक करम में लेने से एक 27 चत्रबुच के शीर्ष बनते हैं यह उसको नाव देतें कि A-दिंदू A,Dindu B,Dindu C,Dindu b तो येक करम में लेने पर एक 27 चत्रबुच के शीर्ष हैं तो हम एक x और y का मान ज्याद कर दे अब अब एक 70 चत्र कुछ बना ले और हम उसको करम से बे ले, A हमारे पास है 1-2, B हमारे पास है 4-Y, C हमारे पास है X-6, और D हमारे पास है 3-9, लेको आपकी मर्जी है A, B, C, T भी ले सिख्के हैं, लेकिंगे ऐसे को करना A, B, C, D, मंदग आप चाहें तो क्रोक आइस चल ठबोड़े, चाहें तो इस तरह से चल ठबोड़े जाये इस बत करना की a, b, c, d, है यहां से कर सकते हैं यहांसे भी एक कहीं से कहीं धिसमें को हम precursor दे Arabs को सब्सक्राइब देक्सनायतर चलते ऑपर्परटीκ कि एक कि होती है कि जो समांतर चत्रपुज के विकर्ण होते हैं, वो प्रस्पर सम्धिवाजित करते हैं, यानि कि इसका जो विकर्ण है AC और इसका जो विकर्ण है BD, यह आपको यह सम्धिवाजित करते हैं तूसरे को, बराबर भागों में बाढ़के हैं, यानि कि जो AC का मिड़ पॉइट है, वह समांसर चत्रपुच के विकर्ण परस्पर सम्द्वी भाचित करते हैं इसलिए एसी यह पूरा लिखना है तो पूरा लिखतो के विकर्ण एसी के मध्याविंदू के निर्देशांग एसी का मध्याविंदू उसकी निर्देशांग है बराबर होगे विकर्ण विदी के मध्याविंदू के निर्देशांग है यहां पुस्में बरभर होग़ों अब इसी कहलोच जब द jijकों बंद्रिय तुमें फ़र्वरणा चाहते हैं क्या मесяं एक प्लस एक्स एक प्लस एक्स बते दो इसी तरह से दो पلف पलस छे दो पलस छे बते में दो यह इसी के आगरρεब बहुत है इसे तरे से वीटींगे, चाहर प्लस 3, चाहर प्लस 3 बटे में 2, और y प्लस 5, y प्लस 5 बटे में 2, अब यहाँपे आउगाले पास, a plus x बटे में 2 2 और 6 8 बटे 2, 4 जाएगा यहाँ पे आगए 4 किंग 7 7 बटे 2 और यह हो गया y plus 5 बटे में 2 अब यह किसके बराबर है याईनि कि a plus x बटे में 2 किसके बराबर है 7 बटे 2 की और इस तरह से 4 किसके बराबर है y plus 5 बटे में 2 आरपार बुला कर दो, 2 पुलस 2x बराबर है सादुनी 14, तो 2x बराबर है 14 माइनस 2, तो 2x बराबर है बार है, तो x बराबर है 12 मटे में 2, तो एकल 2, 2 चीके 12, तो x का मान आ गया 6, इसी तरह से यहाँ पे अगर हम आरपार बुला कर ले, ऐसे कर लेते हैं, तो y प्लस 5 बराबर है 4 में 8, तो y बराबर है 8 माइनस 5 चैनिके 3, तो x का मान आ गया हमारे पास 3, और y का मान आ गया 3, तो यह हमाने पास इसका अंसर, तो बिल्कुल एजी सा कोशन था, कहीं कोई कोई कोंप्लिकेशन नहीं थी, बस आपको जो समांतर चत्र कुछी है, उसके भी करनों से समद्धिती स्कूल का पताव रची है, बड़ इसली आपके इस कोशन को सोन करने, तो यह था हमारे पास कोशन नुमर 6, पहरे बचों की किसी तरह से हमारे पास कोशन नुमर 7 है, इसी कोशन है बिल्टु, बिल्टु A के निर्देश आग ग्याद कीजिए, जहाँ A, B, A, व्रिट का व्यास है, बिल्टु A के निर्देश आग ग्याद करने, कहाँ पे, जहाँ पे A, B व्रिट का व्यास है, जिसका के इंदर कितना है, 2, 3, तथा B के निर्देश आग है, 1, 4, तो अभी हाँ से देखो, एक व्रिट की बात हो रही है, और इस व्रिट में, A, B इस व लिग व्यास है तो इसका कहीन के अंदर कई हुगा हमें किसी की निरो इसके की निरो महीं है और जो बी के निरोधेशांग हो कितने एक और चा। तो A के निर्देशांक हमें ग्याब करते हैं तो के अंदर को उन क्या मालेते हैं? C अब आप देखें कि A B वृत का व्यास है व्यास है तथा C वृत का किंदर है तो यहां तक तो कोई नहीं बात अमने ले लिखिए जेंके हमें क्या करना है कि A के निड्देशांक लीदा आज़ी तो माना बिंदू A के निड्देशांक एकस वाई मान सकते हो फिर्टेक यह एकस वाईवाई टाइक को जाते हैं तो अम A B ले देते हैं समाल A B अब देखुए, C जो है, किंद्र है, तो AB का मत्य भी तो नहीं हो रगे, C, जितनी ये तो ये तो ये, तो ये तो ये, अब देखुए, किंद्र C, किंद्र C, किंद्र C, व्यास AB का मध्या बिंद्र है, जो किंद्र C है, व्यास AB का मध्या बिंद्र है, तो मध्या बिंद्र फर्मने से, मध्या बिंद्र सुप्तर ज्वारा, बिंद्र C के निर्देशान, बिंद्र C के निर्देशान, क्या होगे एक हमने क्या वाल दी ए और बी तो क्या हमने एक प्लस एक बटे में दो और बी प्लस चार बटे में 2 गैद में करनेसा तो पसें हो system भीज सेंगे हों कितनी से दोड़ी है जबären वह प्लस सब्सक्रानिकार दोड़ करकें दोड़ इसी तरह से दी प्लस चार बकेमें दोड़ावर है मम हैं मड़ब द्मक्तरा कर दिया हमने A प्रबस A ब्रबर है 4 A ब्रबर है 4 माइनस 1 3 तो A तो आगया 3 इसी तरह से आरपार मुना करेंगे तो B प्रबस 4 ब्रबर है माइनस 6 तो B ब्रबर है माइनस 6 माइनस 4 तो B ब्रबर है माइनस 6 A का मान आगया 3 और B का मान आगया माइनस 10 तो A का मान 3 आगया और B का मान minus 10 आगया और B का मान minus 10 आगया और B कहें के बिदू A के निर्दिरिशाएं क्या वाले? 3 और minus 10 ये हमारे पास इसका अंसर आगया तो गैरे बच्छो ये था हमारे पास question number 7 प्यारे बच्छो देखते हैं question number 8 बिल्कुल simple question है, थोड़ा सा tricky बना दिया है उसको, जाने मुझके दुमा दिया थोड़ा सा, question बिल्कुल simple है यदि A और B करमश है, minus 2, minus 2, और 2, minus 4, वो दो, तो A और B दो पाइंट है, जो हमें लिखती है तो बिन्दू P के निर्देशांग ग्याद करने है, अब बिन्दू P के निर्देशांग ग्याद किजिए, ताकि A P, A P, A P ब्राबर है, 3 मटा 7, A B, 4 और, P रेखाकंड A B पर च्थितोर, जो P है और रेखाकंड A B पर है, तो P, A B रेखाकंड के हैं, ठीके, अब हमें V के निर्देशांग ग्याद ग्याद है, तो हम विवाजन सुतर से निकाल सकते हैं, अब विवाजन सुतर से में क्या पता होना चाहिए, हमें अलुपात पता होना चाहिए, कि P ने किस अलुपात में विवाजन की है, अब आप देखो इसको ध्यान से देखो, कि यहाँ पे A P है जो, तीन बड़ा साथ है A B का, A P ये, ये इस पूरे का तीन बड़ा साथ है, यानि कि अगर ये पूरे साथ हिस्से है, तो A P उसका तीन हिस्से है, एक तो आप इसको इस तरह है सबसे, या बड़ा को इसको ऐसे दिया हो, A P बड़े में, इसको इसके बड़े में लिया हो, A B, बराबर है तीन बड़े में साथ, अब देखो, आप इसको देखोंगे, कि आप पाफुला करेंगे तो यह इंदर आ जाये हैं देखो तो इसको हम वापस यहां देखें AP बटे में AB, AP ये और AP ये पूरा AP के तीन इसे, AP के लिए तीन और AB के लिए साथ इसका मतलब ये तीन इसे और ये पूरे साथ इसे यनिए कि इधर कितने हिस से आ जाएंगे उसर? 4 होगें, तो इधर वाले हिससे कितने हो गए? 4 हिससे हो गए, यनिके अगर मैं लिखूँ के AB, AP, अनुपाफ PB AP और PB तो ये तो ऊपर तो तीन ही है, ये पी, और PB कितना हो गाए? इस पूरे में से यह माइनस हो जाएगा, पूरा कितना है, साथ, और यह कितना है, तीन, तो AP बटे में PB, यह कितना जाएगा, तीन बटे में 4, यह तो आपको सुम्झाने के लिए दिखा है सिद्धाई, यह तो आपको सुम्झाने के लिए दिखा है, तो आप तो सिद्धाई लिख देंगे कि ये 3 इससे है और ये हमाने पास 4 इससे हैं तो अलोपात कितना हुआ इन रुपात चार अगर वो AP और एक तो लेता AP और एक लेता PB तो फिर सिद्वा या रुपात होगता हुआ यहां पे हमारा मान लोग ऐसे कह दें कि AP बराबर है 3 बटा 4 पीबी यह तो तीन बटा चाहर होगा अगर उसने एपी ले लिया पूरा तो उससे दूसरा बार निकालना पड़ेगा माइनस करके दूसरे बार निकालना तो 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 इसको निकालना है अपी है और पूरा है तो यह कितना होगा वह सो करते दूसरे वह है तो यह नुपांद आगे हमाहुआ अब को खाने कजीजें हैं टो अब हमारे पास x1 का मांद लो दो, y1 का मांद लो, q2 का मान M5-4 M2 कमान 4, अब रिक्केंगे, के बिन्दू, P के निर्दे शांग, क्या, M1 X2 प्लस M2 X1 बटे में M1 प्लस M2, उसी तरह से, M1 Y2 प्लस M2 Y1 बटे में M1 M1 प्लस M2, अब यहां से हम, M1 X2, M2 X1, M2 X1, minus 8, और बटे में T1 प्लस चा, M1 Y2 M2, minus 12, M2 Y1, minus 8, बटे में T1 प्लस 4, यहां पर हमारे पास 6 minus 8, minus 2 बटे में 7, minus 12 और अब minus 20 बटे में 7, तो यह हमारे पास इसका अंसर है, तो बिल्कुल इसी कोशन था, कुछ भी नया नहीं था, इस चोटी सी बाती जो आपको पता हुझे, तो यह था हमारे पास question number 8, प्यारे पास देखते हैं question number 9, बेहर इंटरस्टिक question है, इसमें कहा गया है, कि बिन्दों A, minus 2, 2, और B, 2, 8, को जोडने वाले रेकाखंट A, B को चार बराबर भागों में विवाजित करने वाले बिन्दों के निर्देशांग ग्यात अरूर, हमारा जो second question था, उसमें तीन बराबर भाग में विवाजित किया था, अब कि बार क्या है कि चार बराबर भागों में विवाजित करने वाले बिन्दों के निर्देशांग, आप इसमें चार बराबर भागों में बागने, आप इसको एक बार ध्यान से देखना, मैंने यहा अब देखो, एक, दो, तीन और चार बराबर भागों में अब हमें क्या करना है, सी, डी और एक निर्देशांग ग्यान करने, अब आप देखो, सी को देखो तर लेगों, जो सी है, वो एबी का मध्या हिन्यू है, तो कि इदर इतना है और इदर इतना है, कि सी, रेखा खड अबी का मध्या बिंदू है, इसलिए बिंदू सी के निर्देशांग ग्यान कर सकते हैं, मध्या बिंदू से क्या मनेगा, माइनस दो प्लस दो बटे में दो, और दो प्लस आठ बटे में दो, तो यह आगया, माइनस दो प्लस दो दो जिरो ही हो गया, और यह दस बटे में 2, यानि permet क्या आगया, जिरो और पांच, वह मारे पास बिंदू सी के निर्देशांग ग्या अगय, जिरो और पांच, एग, तो आगया हुमसे रहूँद हा, अब देखो, अब आप यहां से द D, रेखा खण, A, C का मध्या ने दुआ है, इसलिए तो बिन्दू D के निर्देशा है, बिन्दू D के निर्देशा है, इसके निर्देशा है, तो करने निर्देशा है, माइनस दो प्लस जीरो बटे में दो, और दो प्लस पाच बटे में दो, यह हमारे पास आगया, माइनस दो बटे में दो, और साथ बटे में दो, माइनस दो बटे में दो, पाच अब दो साथ बटे में दो, तो माइनस दो बटे में दो, तो माइनस ए एक और साथ बड़े दो, अब E रहा है, अब आप E देखें, E CP का या BC का मज्य बिंदू है, तो हम दिखते हैं, कि EC परका E रेखा खड़, BC का मज्य बिंदू है, इसलिए, BC का कहले है, BC का कहले है, BC का कहले है, LED की बात है, बिंदू, E के नित्देशा, इक इनिट देशा बनानों वोई क्या बनाएगा दो प्लस जिरो या जिरो प्लस दो एक बादा दो प्लस जिरो बटे में दो और ये आठ प्लस पाच बटे में दो तो ये दो बटे में दो और ये तेरा बटे में दो दो बटे में दो एक आजाएगा और ये तेरा बटे में द तो यह हमारे पास अंसर है, तो यह अंसर पास यह फ्रैकिंग वह यह था, तो बिल्गूल इजी कोशन था, सेक्शन फर्मूलां की भी हमें जिवरत नहीं पड़े, मद्दे बिंदू फर्मूले से हमारे किन्डों किन्डों जो बिंदू थे, उसके निट देशाल हमने साइज 7.2 का लास्ट कोश्चन, बेर इंटरस्टी कोश्चन है, इसमें कहा गया है, एक सम्चत्रबुज का क्षेत्रफन ग्याद कीजिए, जिसके शीर्स इसी करम में, करम में लेने, या तो हम कलोपवाइस लें, या एंटी कलोपवाइस लें, तो यह सम्चत्रबुज का क्षेत्रफन ग्याद करने हैं, तो इह चार शीर्स देऊ है, इसको अगर हमें सम्चत्रबुज की शेड में, लिखके, यहा नगा दें, जिसको A मालें, तो A हमारे पास 3-0 है, तो V हमारे पास है 4-5, C हमारे पास है-1-4, और D हमारे पास है-2-1, क्यों रिपीट करो, यह गलती नहीं करने कि A, B, C यहां ले जाओ, A, B, C भी तो यहीं आएगा, मालनो A, B, C, यहां से A स्टार्ट करते हो तो A, B, C, D, S, E कर सकते हो, यहां से A स्ट प्राम निए लगा देनी है, तो यहां कि इस तरह से चलो, यह फिर इस तरह से चलो, मजई आपकी इस तरह से चलो, कोई फरक नहीं है, लोकवाइच यह यह फिर एंटी कोई करने, लेकिल ब्रेक नहीं करना कोई भी बाइट भी चीनिसी, तो इसका अक्शेक्रफल निकालना अब में पत्छा है कि जो शम्चत्रिबूज का अक्षेत्र रफर वो एता है सम्चत्र वूज ए बी औ सीविका अक्षेत्र फरके आधा है एक बटा दो गुना में यानि के पहले दो लोग विकर्ण निकालने पड़ेगे, ठीक है, अब हम निकालेगे विकर्ण AC, विकर्ण AC की लंबाई, AC, ये, दूरी सुतर लेगे इसके, यहां से ही कर लेते, तो ये, टीब माइनस माईनस प्लस थो प्लस एक इसका हँद को जाएगा, और ये 0 माइनस 4 इसका वड़काँ जाएगा, यहां से आजाए 3 और एक 4, 4 से 16 और यह भी 16, तो यह हो गया 22, इसको 16 गुना में 2 लिख देते हैं, तो यह आगया, 4 बर गुर 2 मात्र, इसी तरह से, विकर्ण, BD की नमबाई, यह भी हम नहीं कार सेथे, BD, 4, माइनस, माइनस दो यह तो प्लस का दो हो जाएगा, इसका बर गुर्ण, प्लस, 5 माइनस, वो माइनस है का तो यह भी प्लस हो जाएगा, यहां पर हमारे पास 4 दो 6, 6 से 36 और यह भी 36, यह बात तर हो जाएगी, तो बात तर कौम 36 गुर्ण में 2 निखेते हैं, 36 से 6, 6 वर गुर्ण, यह आखेगा पास, अब अब इस पास लेके इंदर रख देते हैं, तो क्या लिग देनें, कि सम, चत्रबुज का अक्षित्र फर्ण, क्या है, 1 बटा 2 गुर्ण में, विकारों का गुर्ण फर्ण, पहल और दूसरा भी करने हैं, 6 वरगुळ, अब देखो, परवीचोग,rob᪨ 2 गुरा में, वरगुळ, यह कितना होताया, 2 होता, तो यह वरगुळ, यह वरगुळ, इस दो के साथ कट दे, हमारे पास कितना बचा, 4 और 6, गुर्ण करेंगे, जिग, 4 ची के 34, अब अक्षित्र फर तो यहां पर पैरे बच्चों हमारी जो exercise है वो complete हो जाती है बहुत जादा से difficult question नहीं है basically आपकी understanding पर based question है तो यहां तक आपके तीन formula हो जाते हैं तेक है दुरी सुत्तर एक है विभाजन सुत्तर और एक है तो इन टीन सुत्तर के base पे दो exercise है बिल्कुल simple question है बस आपको इन formula के साथ साथ जो statement है उसको अच्छी तरह से समझके questions को करना है तो जितनी जादा आप इसकी practice करेंगे उतना ही आपके लिए बढ़िया रहे है Thank you very much आपके बढ़िया